Aslam o Alikum viewers, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ matanjan rice, यानी कि मीठे चावल। उसके लिए हमने saila chawal लेके इनको एक घंटा भिगोया और फिर मैंने इन्हें बॉयल करने के लिए रख दिया। और दूसरी तरफ ही मैंने शीरा बनाने के लिए एक litre oil और तकरीबन डेढ़ kilo cheeni। ये हम बना रहे हैं teen kilo चावल, जो मीठे चावल। उसमें हमने एक चुटकी नमक की डाल दी, दो तीन सब्ज़ इलायचियाँ डाल दी, चार पांच लौंग डाल दिए। साथ में हमने एक cup पानी और एक cup dhoodh का डाल दिया हमने। अब इसका शीरा अच्छे से, जब तक ये शीरा तैयार होता, मैंने चावल भी बॉयल करने के लिए रख दिए हैं, वो भी मैं आपको साथ साथ दिखाऊंगी। ये देखें शीरा हमारा दस से पंद्रह मिनट में बन के तैयार हो गया है। ये देखें बहुत अच्छा शीरा बन के तैयार हुआ और दूसरी तरफ हमारे चावल भी बॉयल हो गए हैं अच्छे तरीके से। ये हमारे चावल बॉयल हो चुके हैं। इसका दाना दाना अलग है, saila chawal है इसलिए ये बहुत अच्छे बनते हैं और मीठे चावलों के लिए ये यही चावल बेहतर रहते हैं। बाकी चावल दम में जो थोड़ी बहुत इनमें कसर रह गई होगी वो हो जाएगी पूरी। अब हम इसमें जो हमने वो शीरा बनाया वो डाल देते हैं। इसको अच्छे से हम जिस तरह हम कोई चिकन वगैरह डाल के भूनते हैं, इस तरह हम ये शीरा डालने के बाद इन चावलों को अच्छे से मिक्स करेंगे या भून लेंगे जब तक ये शीरा खुश्क होता। हमारा शीरा खुश्क हो चुका है। अब हम इसमें कलर दूध में ऐड करके डालेंगे। अगर तो लिक्विड फॉर्म में तो फिर आप इसे डायरेक्ट ही डाल सकते हैं, लेकिन अगर पाउडर में तो फिर आप इनको दूध डालें। ये दो चम्मच दूध की डाल के उसमें कलर डाला और साथ ही हमने इसको ऐड कर दिया चावलों के ऊपर, ऐसे करके हम डाल देते हैं। ये देखिए मैंने अब दूसरा कलर भी वो मिक्स करके ये अब दूसरा कलर डाल दिया। जितने कलर आपको पसंद हैं आप डाल सकते हैं, कोई उसके लिए मखसूस नहीं है कि आप ये डालें या वो डालें। जो कलर आपके पास अवेलेबल है वही आप डाल सकते हैं। ये मैंने सारे कलर इसमें डाल दिए। अब मैंने ये जो फ्राई करके रख लिए थे ये खुश्क मेवे, उसमें बादाम है, नारियल है और किशमिश है, इनको मैंने फ्राई करके रख लिया था। अब मैं इनको इसके ऊपर लगा रही हूँ।
बीच में ही अगर डाल दें तो वो ज़्यादा गल से जाते हैं, किशमिश भी गल के अजीब सा टेस्ट आ जाता, इसलिए सबसे ऊपर डालें ताकि बाद में सिर्फ जब मिक्स करें तो सिर्फ ड्राई फ्रूट का ही टेस्ट साथ में आए। ये देखें हमारे चावल दम होके तैयार हैं माशाअल्लाह। देखें कितने प्यारे बन के तैयार हो गए। अब इसको एंड तक आप मिक्स करें और सारा जो ड्राई फ्रूट है और इसके कलर जो हैं ये आपस में मिक्स हो जाएंगे। ये हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। आज मिलाद भी है, मिलाद की खुशी में हमने ये चावल बनाए। ये देखें ये सारा जितने भी कलर हैं सारे हमने अच्छे से मिक्स कर लिए, नीचे तक लगाएं चमचा और अच्छे से इसको मिक्स कर लें। बहुत एक एक दाना अलग अलग बना है, कोई एक दाना दूसरे दाने के साथ नहीं लग रहा और ना ही कुछ चिपक रहा है या कुछ ऐसा, बिल्कुल अलग और खिला खिला चावल बना है। अब हम इसे डिश आउट करते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिए, बिल्कुल इजी recipe मैंने बताई है, कोई इसमें ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको मुश्किल पेश आए। ये देखें बहुत अच्छी बन के तैयार हो गई है। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।